हाई फ्रेंड्स बेस्ट बिजनस एंड बी चैनल पर मैंनी तीन आप सबी का सौगत करता हूँ दोस्तो आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा अंडो में से चूजे निकालने के लिए आपको कौन से एज लेना है क्योंकि अंडो में दो वेराइटी आती है दोस्तो एक आती है फटिलाइज और दुसरी आती है अनफटिलाइज अगर आप फटिलाइज एज अगर यूज करते हो तो आपके अंडो में से 100% चूजे निकलेंगे बट अगर आप unfertilize age अगर incubator में रख दोगे तो आपके अंडों में से चूज़े नहीं निकलेंगे अब आप लोग बोलते होंगे कि भाई fertilize और unfertilize age कैसे पहचाने आप बहुत लोगों का comment भी आ रहा था कि सर market में जो मिलने वाले सपेद अंडे है एक राशन की दुकान पे जो मिलते है उससे चूज़ा निकलेंगा तो नहीं दोस्तो उसमें से एक भी अंडे में से चूज़ा नहीं निकलेंगा क्योंकि वह सब unfertilize age होते fertilize उसे कहा जाता है जो मुर्गे अंडे तो दे बट वो मुर्गी के साथ मुर्गे रह चुके हुए होना चाहिए या फिर अभी फिलाल मुर्गा होना चाहिए तो ही उस अंडों में से चूज़ा निकलेगा वही अंडे fertilize होते है क्यों कि प्रकृति का निया में जब तक नर और मादा साथ में ना हो तब तक नया जीव तैयर नहीं हो सकता दोस्तो हम प्रकृति के नियम के खिलाब नहीं जा सकते अगर मुर्गी के साथ मुर्गा है तो तब वो अंडे दे रही है तो वो सभी अंडे fertilize होगे और ये दो बादार में मिलने वाले राशन की दुकान पे मिलने वाल जो सपेद एज होते है दोस्तो वह लेयर मुर्गी के होते है यह मुर्गिया स्रीप अंडो के लिए पाली जाती है आपको तो पता है कि स्रीप फिमेली अंडे देती है मेल कभी अंडे देता नहीं इस वज़े से वो पिंजरों में पालने वाली स्वभी फिमेल होती है उनके साथ किसी भी तरह का कोई मेल याने मुर्गा नहीं होता इसलिए वो स्वभी अंडे अन्फटिलाइज होते है उसमें से चूजा नहीं निकलेगा अब आप पूछोगे कि फिर बॉयलर चूजे कहां से आते है तो दोस्तों बॉयलर चूजे बॉयलर एक से ही निकलते है और वह एक बॉयलर मुर्गिया दिती है जिने ब्रीडर कहा जाता है वह मुर्गिया स्पेशली अंडों के लिए हैचिंग वाले पालते है और उन से अंडे लेके उन में से बॉयलर चूजा निकालते है वह अंडा ब्राउन कलर काता है और वो अंडे का मार्केट में रेड भी अच्छा खासा है दोस्तों वह अंडा कम से कम 20 रूपे के उपर ही मिलता है अगर आपको हैचिंग करना है और अंडों में से चूजे निकालना है तो आप देसी कड़कना या देसी में जितनी भी वेराइटी आती है वह अंडे लेके आप हैचिंग कर सकते हो अंडों में से चूजे निकाल सकते हो incubator का प्रयोग ज़्यादा तर देशी मुर्गियों के अंडों में से चूदाय निकालने के लिए ही करे क्यों कि मुर्गी के नीचे अंडे रखने में हमें ज़्यादा रिजल्ट ने आता कभी कभी तो 20 अंडे रखने के बाद मुर्गी स्रीप 5 ही चूदे निकालती है तो अगर आपको कोई डाउट है अभी भी कौन से अंडे लेना, कोई से नहीं लेना या पिर अभी अभी आपको हमारी कोई बात या कुछ समझ नहीं आया हो तो आप कमेंट कर सकते हो, हमें पूछ सकते हो और अगर कोई नए मित्र पहली बारित चैनल को देख रहे है तो दोस्तों आपसे निवेदन है कि Best Business NB चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिया हूआ बेल आइकान भी दबा दे कि ताकि आने वाले सबी वीडियो की नोटिफिशन आपको मिल सके वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करना और जरुतमन दोस्तों में से शेयर करना धन्यवाद